हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जीके के 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की, जो कि आपके आगामी सभी एग्जामों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। और 20 में से आपके कितने सही हुए ये आपको बिल्कुल बताना है। आपको दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद बिल्कुल नहीं लगेगा कि आपका समय बर्बाद हो रहा है, ये आपके सिर्फ प्रैक्टिस के रूप में है। ताबड़तोड़ धमाकेदार तरीके से हम जल्दी जल्दी चलेंगे, 10 से 15 मिनट आपके इसमें लगने वाले हैं। या आप स्पीड बढ़ा के देखना चाहे तो इसके आधे समय में आप इसे देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं। अगर आपको ये हमारा प्रयास पसंद आता है तो दोस्तों आप वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलिएगा। इसके साथ ही बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें ताकि दोस्तों वीडियो हमारी हर रोज़ अपलोड होती है, ताकि आपके पास नोटिफिकेशन मिस ना हो सके, इसलिए बेल आइकन प्रेस करना भी बहुत ज़रूरी है। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप लोग तैयार हो जाइए। आज का हमारा दोस्तों जो पहला प्रश्न है वो है, हम यहाँ से शुरू करने वाले हैं। नेटिव मैरिज एक्ट कब पारित किया गया था? अठारह में, अठारह में, अठारह में या फिर अठारह में। तो जिन जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर सी बताया है आप बिल्कुल गलत हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, अठारह में नेटिव मैरिज एक्ट उस समय आया था। लॉर्ड मेयो था, नॉर्थ ब्रुक था उस समय। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, नेटिव मैरिज एक्ट अठारह में एग्जाम में पूछा है आयोग ने। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, स्लाइड प्रस्तुति के दौरान एक हाइपरलिंक के बाद दूसरे हाइपरलिंक के चयन के लिए आप क्या दबाएंगे? ये कंप्यूटर का एकदम प्रैक्टिकल वाला प्रश्न है। कंट्रोल प्लस के दबा दबाएंगे या फिर टैब दबाएंगे या कंट्रोल प्लस एच दबा दबाएंगे या फिर सभी आप लोग इनमें से जितने भी हैं control plus K, tab, control plus H या फिर सभी को आप दबाएंगे। तो इसका सही उत्तर है आपको टैब दबाना होगा। जो लोग कंप्यूटर का कार्य करते हैं उनको ये भली भांति आता होगा, वरना जो लोग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं कंप्यूटर नहीं सीखा है तो फिर आप इससे भी याद रख लीजिए, क्या पता एग्जाम में आ जाए। स्लाइड प्रस्तुति के दौरान एक हाइपरलिंक के बाद दूसरे हाइपरलिंक के चयन के लिए आप क्या दबाएंगे? तो टैब दबाएंगे। बाकी दोस्तों आपका वहाँ पर कोर्स तो नहीं माना जाता, पर आपकी टाइपिंग आपसे मांगी जाती है। जैसे कनिष्ठ सहायक का फॉर्म भरना है तो वहीं पर जैसे कि आपने कंप्यूटर किया है नहीं किया है ये ज़रूरी नहीं है, आप टाइपिंग टेस्ट वहाँ पर मांगी जाती है आपसे, तो इसलिए मैं ये सब आपसे कह रहा हूँ। तो अगला प्रश्न है कि किसने अपने सिक्कों पर अल सुल्तान जिल्ली अल्लाह अंकित करवाया था? मोहम्मद बिन तुगलक, एमबीटी, बहलोल लोदी और लोदी वंश का संस्थापक बलबन या फिर फिरोज शाह तुगलक।
फिरोज शाह तुगलक। तो आपको बताना है फिरोज शाह तुगलक के समय ही ज्ञानचंद जो था दिल्ली दरबार गया था। तो किसने अपने सिक्कों पर अल सुल्तान जिल्ली अल्लाह अंकित करवाया था? ये था दोस्तों M B D Mohammad bin Tughlaq. बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। अपने सिक्कों पर एम बी डी ने कराया था अल सुल्तान जिल्ली अल्लाह मोहम्मद बिन तुगलक। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई थी? ये आपको बताना है। उन्नीस सौ बावन में, 1948 में, 1945 में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ, आप लोग चौवालीस भी कर रहे होंगे, पर चौवालीस दोस्तों जुलाई 1944 में पर आयोग के द्वारा जो उत्तर दिया गया था इनमें से कोई नहीं होने के बावजूद भी 1945 में ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 1945 में। आप लोग बिल्कुल याद रखेंगे 1945 में औपचारिक रूप से इसका जो है क्या कहते हैं उद्घाटन हुआ था और गठन हुआ था। बाकी उन्नीस जुलाई 1944 में भी इसका उत्तर देते हैं कई बार, तो वो भी आपको बिल्कुल याद रखना है ऑप्शन के हिसाब से। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वो जोहानिसबर्ग। अब आप लोग मैच तो देखते होंगे, आपको ये भली बात ही पता है कि जोहानिसबर्ग ये है कहाँ, अफ्रीका में है, आपको भली बात ही पता है। जितने भी आपको इतने ग्राउंड है, क्रिकेट ग्राउंड, कोई भी आपसे पूछ सकते हैं तो आप धड़ाधड़ आप लोग बता सकते हैं, ये आपको भली बात ही पता है। जोहानिसबर्ग में सतत विकास सम्मेलन किस वर्ष में हुआ था? 2002, 2003, 2004 या फिर 2005। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जोहानिसबर्ग में सतत विकास सम्मेलन 2002 में हुआ था, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अब आपको यहाँ पर क्या करना है, भरना है स्टार्टिंग में। भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन शुरू करने वाले पहले नेता कौन थे, ये आपको बिल्कुल बताना है। क्या महात्मा गांधी थे, आनंद चरलू थे, या इनमें से कोई नहीं, या फिर राजा राममोहन राय। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा, यहाँ पर लिखेंगे हम राजा राम मोहन राय। मैंने दूर दूर लिख लिया है, पर राजा राम एक ही साथ आता है, थोड़ा मैंने दूर दूर लिख दिया है, पर कोई बात नहीं। राजा राम मोहन राय भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन शुरू करने वाले पहले नेता थे या पहले व्यक्ति थे, पहले भारतीय नेता थे, कुछ भी आए तो राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज 1828 में, ये भी आप लोग बिल्कुल याद रखिएगा, आपको भली बात याद होगा भी, ऐसी बात नहीं है। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पिचासी, मेरे को अट्ठाईस दिसंबर 1815 याद आ रहा था, वही सुदर्शन शाह ने जो राजधानी बनाई थी अपनी, वही।
28 दिसंबर 1815 को भारतीय राष्ट्र अट्ठाईस दिसंबर अठारह को, सॉरी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। दिल्ली, कलकत्ता, बम्बई, मद्रास, तो ये आपको बिल्कुल बताना है। कलकत्ता वर्तमान कोलकाता, बम्बई मुंबई पता ही है आपको, मद्रास चेन्नई। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मुंबई में हो जाएगा, बम्बई में, ऑप्शन नंबर सी। बाकी कई बार ये भी पूछा गया कि कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, तो 28 दिसंबर अठारह को, ये भी आप लोग बिल्कुल याद रखेंगे, ए ओ ह्यूम के द्वारा किया गया था। और जो प्रथम अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी, ये भी आप लोग बिल्कुल याद रखेंगे। अगला जो हमारा प्रश्न है यह है दोस्तों, यहाँ पर भी आपको भरना रहेगा। झील भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है और यह भारत की सबसे बड़ी भी झील है, ये आपको अब बताना है। उसने पहले से सब कुछ दे रखा है, आपको सिर्फ टिक करना है उत्तर, एक नंबर अपना पक्का करना है। निश्चित रूप से एग्जाम में ये पूछा गया था। कौन सी झील है? डल झील, चिल्का झील, उलर झील, डीडवाना झील। डीडवाना राजस्थान में, उलर जम्मू, डल जम्मू। तो चिल्का झील हो जाएगी दोस्तों उड़ीसा वाली। और चिल्का झील भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है और यह भारत की सबसे बड़ी झील भी है। बन गया हमारा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको भरना रहेगा, यहाँ पर आपको भरना रहेगा, मिट्टी भारत में सर्वाधिक पाई जाती है क्या? लाल मिट्टी भारत में सर्वाधिक पाई जाती है, काली मिट्टी भारत में सर्वाधिक पाई जाती है, जलोढ़ मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है, लेटराइट मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है। काली मिट्टी दोस्तों ये कपास के लिए, मूंगफली के लिए, महाराष्ट्र, गुजरात यहाँ ज़्यादा पाई जाती है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम जलोढ़, जलोढ़ मिट्टी भारत में सर्वाधिक पाई जाती है, तो आप लोग बिल्कुल याद रखेंगे। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी नदी भारत में पश्चिम दिशा में बहती है? तो ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए हो सकता है कि कौन सी नदी है जो इसमें पश्चिम की तरफ नहीं बहती है। अच्छा, नहीं बहती है पूछा है, नर्मदा, साबरमती, लूनी या फिर कृष्णा। तो पश्चिम की तरफ दोस्तों ये साबरमती भी बहती है, नर्मदा भी, लूनी भी। समानता ये सब जो है अरब सागर में गिरते हैं। समानता सौ से साबरमती, महानदी, नौ से नर्मदा, तो से ताप्ती, लूनी, ये सब पश्चिम में भी बहती हैं, अरब सागर में भी गिरती हैं। तो कृष्णा हो जाएगा इसका सही उत्तर, जो कि पश्चिम में नहीं बहती है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर आपको भरना रहेगा भारतीय संविधान का संविधान सभा द्वारा इतने में कोई चार में से एक यहाँ पर आएगा कि किसमें अपनाया गया, और अगल आगे भी दे रखा है कि और 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। इससे दोस्तों इन क्वेश्चनों से आपके लगभग लगभग दो क्वेश्चन तो बनी जाएंगे। भारत का संविधान संविधान सभा द्वारा यहाँ पर आप लोग भरेंगे 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था और यहाँ पर दिया ही है कि 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। तो इस तरह से आपके दो क्वेश्चन तो यहीं पर बन जाते हैं कि भारत का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था और 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। अब ये क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बिल्कुल आप लोग इसे भी कर ले जाएंगे। आयोग बिल्कुल आपके लिए सब कुछ तैयार पहले से ही दे रहा है और आपको सिर्फ उसका उत्तर टिक करना है। प्रतिवर्ष भारत में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस यहाँ पर आपको भरना है, कब मनाया जाता है? मनाया जाता है कोई भी आएगा 26 जून, 24 अप्रैल, 12 अगस्त, 24 मई। यह दिन संविधान का तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बयानबे के जारी होने का ही प्रतीक भी है, ये भी आयोग ने यहाँ पर दे रखा है पहले से। अब आपके लिए तो बिल्कुल बहुत अच्छा प्रश्न हो गया। तो प्रतिवर्ष भारत में राष्ट्रीय पंचायती दिवस जो है 24 अप्रैल को मनाया जाता है। एक क्वेश्चन ये, सिर्फ आपको राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है ये आप याद रखेंगे 24 अप्रैल को। और यह दिन जो है संविधान का तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बयानबे के जारी होने का भी प्रतीक है। तो बहुत अच्छा प्रश्न था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये भी आपके लिए बिल्कुल आसान प्रश्न हो सकता है क्योंकि यहाँ पर आपको भरना है, सिर्फ उसी की तरह करना है जिस एक दो प्रश्न हम देख चुके हैं जिस तरह के। संविधान के, भारत के संविधान की कौन सी अनुसूची यहाँ पर भरना है? अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। दोस्तों ए एम टी एम इस तरह से भी आप लोग याद रखिएगा, ए एम टी एम मिजोरम राज्यों में जनजातीय क्षेत्रों में प्रशासन के संबंध में प्रावधान है, पांचवी, दसवीं, छठी या फिर चौथी। तो यहाँ पर आएगा भारत के संविधान की छठी अनुसूची में, कौन सी अनुसूची में? छठी अनुसूची में A M T M Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में प्रावधान है। तो आप लोग बिल्कुल याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, इसके बाद लगभग लगभग छः क्वेश्चन है, थोड़े और बचे हैं तो दस ग्यारह मिनट हो गए हैं। अगला क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी के लिए भारतीय मानवता की एकता, इसकी जो है आर्थिक स्वतंत्रता और समानता का प्रतीक था, धागा था, नमक था, पहिया था, खादी था। तो आप लोग भली भांति जानते हैं दोस्तों, महात्मा गांधी के लिए भारतीय मानवता की एकता, इसकी आर्थिक स्वतंत्रता और समानता का प्रतीक था, तो खादी था, खादी धारण करो, यही ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, रामायण में मांडवी किसकी पत्नी थी? दोस्तों ये भी आयोग पूछ चुका है, तभी यहाँ पर लिया गया है, शायद अब आए ना आए अलग बात है, पर आपने भी रामायण उस टाइम बहुत देखी होगी। भरत, मेघनाथ की, सुग्रीव की या फिर लक्ष्मण की, लक्ष्मण की उर्मिला, और रामायण में मांडवी हो जाएगी भरत की, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। बाकी दोस्तों इनकी अगर आपको पता हो तो आप लोग बता सकते हैं, क्योंकि मुझे भी अभी याद नहीं आ रहा है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, प्राचीनतम वेद कौन सा है? आप लोगों के लिए बिल्कुल आसान प्रश्न है, ऋग्वेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, सामवेद। तो प्राचीन वेद हो जाएगा हमारा ऋग्वेद, बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, त्रिपुरा को कब भारत के पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया? त्रिपुरा को बताना है आपको कि कब भारत को, भारत का जो है पूर्ण राज्य के रूप में दर्जा दिया गया था। उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ पिचहत्तर, उन्नीस सौ पिचहत्तर में सिक्किम याद रखिएगा, उन्नीस सौ बहत्तर या फिर उन्नीस सौ छप्पन। तो उन्नीस सौ पचहत्तर में सिक्किम याद रखिएगा, उन्नीस सौ बहत्तर हो जाएगा त्रिपुरा, ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी आया हुआ है, अंतरिक्ष में प्रथम पुष्पित पुष्प है, प्रथम पुष्पित पुष्प है जीनिया, अर्नाल्डी, रेफेल्सिया या फिर इनमें से कोई नहीं, नॉट आप। तो अंतरिक्ष में जो हो जाएगा प्रथम पुष्पित पुष्प हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों कौन सा? जीनिया। आप लोग बिल्कुल रखेंगे इसको याद, अंतरिक्ष में प्रथम पुष्पित पुष्प हो जाएगा कौन सा? जीनिया, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, विश्व का, विश्व का विशालतम न्यायिक प्राधिकरण है। ये भी एग्जाम में आया था कि न्यायिक सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, न्यायिक अदालत या फिर भारत का सुप्रीम कोर्ट है, सबसे ज़्यादा जो जजों की संख्या होती है वही इलाहाबाद हाई कोर्ट है या फिर U N C L O है, यू एस ओ है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इलाहाबाद हाई कोर्ट दोस्तों। इलाहाबाद हाई कोर्ट अभी इलाहाबाद ही है, यानी कि प्रयागराज हाई कोर्ट ये सब नाम नहीं है, Allahabad high court Allahabad high court ही है। बाकी इलाहाबाद का नाम प्रयागराज हो गया है, ये आप भली भांति जानते हैं। सबसे ज़्यादा दोस्तों यहाँ जजों की संख्या है, तो इसलिए विश्व का विशालतम न्यायिक प्राधिकरण हो जाएगा हमारा option number B, Allahabad high court. अगला क्वेश्चन है, हाथ से मैला उठाने, हाथ से मैला उठाने के कार्य को भारत में कब प्रतिबंधित किया गया था? तो ये आपको यहाँ पर बताना है कि हाथ से मैला उठाने के कार्य को भारत में कब प्रतिबंधित किया गया था? उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ बयानबे में। तो उन्नीस सौ नब्बे हो जाएगा इसका सही उत्तर, ऑप्शन नंबर सी है। हाथ से मैला उठाने के कार्य को भारत में उन्नीस सौ नब्बे में प्रतिबंधित किया गया था। तो दोस्तों ये थे आज के क्वेश्चन, बाकी मिलेंगे कल को एक नई वीडियो के साथ। बीस में से आपको कितने से हुए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलेंगे कल को, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you friend, thank you so much.